विद्या करेगी Armaan और Abhira को एक्सेप्ट, लगाएगी दोनों को गले। जी हाँ दोस्तों, सीरियल yehrishtakyakehlatahai का अपकमिंग ट्रैक होगा बहुत ही ज्यादा धमाकेदार। वेल, जहां शो में विद्या की बर्थडे सेलिब्रेशन पार्टी देखने के लिए मिल रही है, तो इसी पार्टी के दौरान अब सभी को पता चलेगा कि रूही प्रेग्नेंट है। जी हाँ, ये खुशखबरी सब घर वालों को मिलने वाली है और यहाँ पर तो विद्या का सपना ही पूरा हो जाएगा, क्योंकि एक तरफ तो Abhira माँ नहीं बन सकती, तो दूसरी तरफ उसे जब रूही की प्रेगनेंसी की खबर मिलेगी तो उसकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं होगा। और विद्या ऐसे में उसे कहेगी कि उसे जो कुछ भी मांगना है वो उससे मांग सकती है। आज विद्या उसे किसी भी चीज के लिए मना नहीं करेगी। और यहाँ पर रूही विद्या को ये कहते हुए नजर आने वाली है कि आज उनके जन्मदिन पर और उसकी प्रेगनेंसी की खुशी में वो उनसे कुछ नहीं मांगती, वो सिर्फ एक चीज उनसे चाहती है कि वो Armaan और Abhira को माफ कर दे और उन दोनों को स्वीकार कर ले। जैसा कि विद्या उसे अपनी जुबान दे चुकी होती है कि आज वो उसे किसी भी चीज के लिए मना नहीं करेगी, तो यहाँ आप सभी देखने वाले हैं कि विद्या उन दोनों को स्वीकार करने वाली है, उन दोनों को गले लगाने वाली है। आने वाला ट्रैक बहुत ही ज्यादा मजेदार होगा। वेल, जहां आप सभी देखने वाले हैं कि किस तरह से विद्या दोनों को माफ करेगी और अब विद्या की ये बर्थडे सेलिब्रेशन पार्टी डबल होने वाली है, या यूं कहे कि यहाँ पर तीन तीन खुशियां मनाई जाने वाली हैं, क्योंकि एक तरफ रूही मां बनने वाली है तो दूसरी तरफ कर देगी विद्या उन दोनों को माफ, जिसके बाद खुशियों भरा माहौल घर में होगा और Armaan रूही को thanks कहते हुए नजर आएगा इसी चीज के लिए कि आज वो चाहे तो उनसे कुछ भी मांग सकती थी, लेकिन उसने उन दोनों की कितनी मदद की है। वेल, इसी के साथ शो में आने वाला है बहुत ही धमाकेदार सा ट्विस्ट। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि शो में अब हमें देखने के लिए मिल-, मिलेगा कि किस तरह से अब Abhira पर एक के बाद एक इल्जाम लगते हुए नजर आएंगे। शो में बहुत ही जल्द हमें लीप भी देखने के लिए मिलने वाला है, लेकिन इन सबसे पहले काफी हाई वोल्टेज ड्रामा यहाँ पर होगा, क्योंकि जब विद्या केक खिला रही होगी रोहित को तो तभी आकर Armaan वो उससे केक छीन लेगा और तब बताएगा कि इसमें अखरोट गिरा हुआ है और Abhira बताएगी कि ये केक उसी ने बनाया। इस बात पर भी खूब तमाशा होगा, क्योंकि विद्या उन दोनों को खरी खोटी सुनाते हुए नजर आएगी कि उन दोनों की हिम्मत कैसे हुई उसकी बर्थडे पार्टी में आने की। लेकिन इन सब के बाद फाइनली वो होगा जिसका दर्शक इंतजार कर रहे थे कि कब विद्या करेगी Armaan और Abhira को एक्सेप्ट, तो फाइनली अब वो उन दोनों को एक्सेप्ट करने वाली है। वेल, आपको क्या लगता है कि क्या ये सब होना चाहिए? क्या विद्या इतनी आसानी से उन दोनों को माफ कर देगी? आप हमें कमेंट कर जरूर बताएं, साथ ही साथ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल।